Welcome back all of you. Dearteacherji channel पे आप सभी का स्वागत है बच्चे। आज हम देखेंगे इस वीडियो में square roots कैसे निकालते हैं, वर्गमूल कैसे फाइंड करते हैं long division method से। Long division method में क्या होता है बच्चे कि आपको फैक्टराइजेशन नहीं करना पड़ता, लेफ्ट से टू का पेयर करते हैं आप, दो दो का मैंने पेयर किया, पेयर करने के बाद कोई भी रिमेनिंग एलिमेंट नहीं है। सबसे पहली बार जिस नंबर को आप पुट करते हैं यहाँ पे, जैसे सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स होते हैं, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, एट एट जा सिक्सटी फोर, इससे ज़्यादा हो गया, तो सेवन सेवन जा कितना हो गया, फोर्टी नाइन हो गया, ठीक है। सिक्सटीन में नाइन गया, सेवन, फोर में फोर गया, जीरो, सेवन प्लस सेवन कितना हो गया, फोर्टीन हो गया। अब हम ऊपर से क्या लाते हैं, जीरो सेवन को ले आते हैं, राइट। तो देखते हैं क्या होगा यहाँ पे बच्चे, हमें चाहिए सेवन, और साथ ही साथ क्या है कि जो वैल्यू आप यहाँ पे पुट करते हैं ना वही आपका यहाँ पे भी होगा। तो सेवन कब कब आता है, सेवन के टेबल में तो आता नहीं है, ठीक है। तो फोर हम कर सकते हैं, फोर देखते हैं, फोर फोर जा सिक्सटीन कैरी वन फिफ्टी सेवन, क्योंकि अगर इसमें मैं ऐड करूंगा तो सेवन जीरो सेवन से ज़्यादा होगा, कितना होगा, वन थर्टी वन। क्या होगा, it is not a perfect square number, it is not a perfect square number. अब हम देखते हैं क्या, एक और एग्जांपल देखते हैं बच्चे, जैसे क्या square root हमें फाइंड करना है वन टू नाइन सिक्स, इसका देखते हैं हम कैसे फाइंड कर सकते हैं long division से। इसमें भी लेफ्ट से दो दो का पेयर करते हैं तो थ्री थ्री जा नाइन होता है बच्चे, एंड फोर फोर जा सिक्सटीन होता है, काफ़ी ज़्यादा वैल्यू है ट्वेल्व से, तो थ्री थ्री जा कितना हो गया, नाइन हो गया। तो हम क्या करते हैं, माइनस किया, ये हो गया थ्री, इतना ही आप इधर ऐड कर देते हैं। तो आप जब भी वैल्यू लाते हैं नॉर्मल डिवीजन में क्या होता है, सिंगल वैल्यू को आप यूज़ करते हैं, लेकिन जब square root फाइंड करना होता है तो पेयर में वैल्यू को यूज़ करते हैं। तो क्या होगा यहाँ पे बच्चे, सिक्स है तो मैं सिक्स के आगे सिक्स देखो, सिक्स कब आता है, सिक्स इंटू सिक्स थर्टी सिक्स, तो मैं यहाँ पे देखता हूँ कि सिक्सटी सिक्स रखा और इतने से इंटू किया थ्री नाइन्टी सिक्स मैच कर रहा है, तो मैं सिक्स रखूंगा, सिक्स ये मिलेगा थ्री नाइन्टी सिक्स, माइनस करने से क्या हो गया, ये कैंसिल हो गया, जीरो आ गया। Therefore square root of one two three six nine six equal to कितना होगा, थर्टी सिक्स आंसर होगा। एक देखते हैं जब सिंगल पेयर होगा तो हम square root कैसे फाइंड कर सकते हैं, खासकर long division method से। इंपॉर्टेंट क्या होता है long division method में, हमें वैल्यू को देखना होता है कि वैल्यू किस तरीके से दिया हुआ है, एंड then simplify करना होता है।
एक और एग्जाम्पल देखते हैं, अंडर रूट two seven two two five, तो टू सेवन टू टू फाइव। तो बच्चे यहाँ पे लेफ्ट से डबल का पेयर करते हैं। अब देखते हैं यहाँ पे सिंगल वैल्यू है तो पहले सिंगल वैल्यू को यूज़ करते हैं। वन वन जा वन, क्योंकि टू टू जा क्या होता है, फोर होता है, वन आ गया, इसमें आप ऐड कर ले। अब आप पेयर लाओगे तो सेवेंटी टू आ गया नीचे। तो हमें सोचना है क्या, टू के आगे मैं क्या रखूँ उतने से इंटू करना है। तो मैं अगर सेवन रखता हूँ, सेवन सेवन जा forty nine carry four, seven two जा फोर्टी, फोर्टीन और फोर एटीन, ज़्यादा हो गया ना। तो मैं यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स को सिक्स से इंटू करता हूँ, क्योंकि जो वैल्यू मैं यहाँ पुट करूँगा वही होगा। सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स कैरी थ्री, सिक्स टू जा ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन, तो सिक्स पुट कर देते हैं। सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स कैरी थ्री, सिक्स टू जा ट्वेल्व एंड थ्री फिफ्टीन, तो माइनस कर लो बच्चे। ट्वेल्व में सिक्स किया तो सिक्स, ये कैरी कितना सिक्स आ गया, सिक्स में फाइव वन, ये कैंसिल, इतना ही आप ऐड कर दो। अब आप लाते हैं टू फाइव, तो ऑब्वियसली जब फाइव होता है लास्ट में ईजी होता है टेक करना वैल्यू को, क्योंकि फाइव को फाइव से इंटू करने पे ही फाइव मिलेगा। तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव कैरी टू, फाइव टू जा टेन और टू ट्वेल्व कैरी वन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन एंड वन सिक्सटीन। तो अपने मैंने यहाँ पे फाइव पुट किया, तो यहाँ पे फाइव पुट किया तो वन सिक्स टू फाइव मैच कर रहा है, माइनस करने से कैंसिल हो गया। Therefore square root of two seven two two five कितना होगा, वन सिक्सटी फाइव। ये क्या हो गया, एक आंसर हो गया बच्चे। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा कि पेयर कब करते हैं, दो का पेयर क्या इंपॉर्टेंस है, जो वैल्यू आप पुट करते हैं वही वैल्यू हम यहाँ पे यूज़ भी करते हैं। तो ये हमारा आंसर हो गया बच्चे। square root निकालने का काफ़ी आसान तरीका है और इस तरीके से long division का मेथड यूज़ करके हम square root को फाइंड कर सकते हैं। Thank you so much guys for watching and supporting the channel. आप सभी का अगेन स्वागत है dearteacherji चैनल पे। ये बेसिकली banking, ssc, railway, competitive exam के लिए टिप्स एंड ट्रिक्स के लिए बनाए गए, तो आप यहाँ से सीख सकते हैं, एप्टीट्यूड को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। Thank you so much, have a good day. जय हिंद, जय भारत।